Hello what is up guys, you are watching techgurukhushal और मेरा नाम है khushal_nagpal। सो गाइस, आज की वीडियो में हम बहुत मज़ेदार फ़ोन के बारे में बात करने वाले हैं। अपकमिंग भी कह सकते हो आप और इनोवेशन और कंसेप्चुअल फ़ोन भी कह सकते हो। गाइस बिना टाइम वेस्ट करते अपनी वीडियो को शुरू, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना, वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना। सो गाइस, ये मैं इसलिए नहीं कर रहा कि मैं अपनी आंखें देख रहा हूँ, पर मैं बताना चाहता हूँ कि जो हमारी आई होती है उसके अंदर 576 मेगापिक्सल तक देखने की मतलब शक्ति कह लो या मतलब जो भी होता है, हमारी आईज जो होती है वो 576 मेगापिक्सल की होती है, जहाँ तक मैंने सर्च करके मेरे को पता चला है। पर यहाँ पे सैमसंग का एक न्यू पेटेंट फाइल बाहर निकल के आया है जिसके अंदर आपको एक फ़ोन 600 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा। मतलब 600 मेगापिक्सल हमारी आई से भी मतलब बड़ा हो गया। मतलब आंखें की तो ज़रूरत नहीं, सैमसंग का कैमरा उठा के आंखों में लगा लो, हमारी आंखें और तेज हो जाएंगी। मतलब ये तो वही बात हो गई। क्यों भाई क्यों, मतलब हमें ज़रूरत क्या है इस चीज़ की? ऑब्वियसली आन बिकॉज ये जो नए जो कॉन्सेप्चुअल और, अ, इनोवेशन फ़ोन होते हैं इनकी ऑलरेडी कॉस्ट अराउंड बहुत ज़्यादा होती है, और ये आ जाएगा तो भाई इसके मैं अगर आपको फ़ोटो दिखाऊं तो आप देख रहे होगे इस समय कि उसका जो कैमरा मॉड्यूल है वो बहुत बड़ा है, मतलब जिसमें अराउंड हमारे 4 से 5 कैमरा आ सकते हैं। मतलब 4 तो आते हैं, 5 भी आ सकते हैं अगर सेंसर लगा हो छोटा मोटा तो। तब भी आप देखो वो एक स-, मतलब 4-5 कैमरे का सेंसर एक ही मतलब उसमें आ रहा है, तो काफ़ी बड़ा और बल्कि फ़ोन होने वाला है, कि इतना मैं गारंटी से कह सकता हूँ। क्योंकि मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, अगर कोई 108 मेगापिक्सल का कैमरा होता है तो वो जो उसका सेंसर लगता है उसके अंदर तो वो अराउंड इतना होता है, और 600 मेगापिक्सल तो इतना होगा, और उसका बम्प भी आप देखोगे पीछे फ़ोटो जो निकल के आई है रेंडर्स वो इतना है। तो मतलब फ़ोन थोड़ा बल्कि होने वाला है इसके अंदर। बल्कि नहीं होगा तो वो हो सकता है ऊपर का पार्ट कम करके थोड़ा नीचे फिक्सिंग कर दे, थोड़ा लंबा फ़ोन हो जाए। इसको इन्होंने नाम दिया है Samsung 600 megapixel I S O cell, I S O C E L. ये कोड नेम भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, इसके बारे में हमें नहीं पता। पर आगे बढ़ते हैं, आगे वाली दो खबरें भी हमारे पास सैमसंग से आई हुई है। सैमसंग यहाँ पे बताया जा रहा है जो उसका जो नेक्स्ट वर्जन होगा जी फोल्ड 3, जो सैमसंग फोल्ड 3 जो आता है, मतलब जो जो ऐसे बंद होता है, उसके जो थर्ड technology में या तो दो चीज़ें हो सकती है। क्योंकि देखो लीक्स निकलती है, लीक्स का काम ही होता है निकलना, तो हम श्योरिटी नहीं कह सकते, पर जो ज़्यादा चांसेस है मैं पहले आपको वो बताता हूँ। इसके अंदर आपको नॉर्मल सेम ही मिलेगा जैसे नॉर्मल आपका फोल्ड 1 और फोल्ड 2 था, फोल्ड 2 की तरह बेसिकली ज़्यादा होगा, पर इसके अंदर एस पेन आपको देखने को मिलेगा। कलर्स वगैरह भी वही मिस्टिक ब्राउन्स वाला सेम ही होगा।
पर थोड़ी सी स्क्रीन बड़ी और एस पेन और जो फ्रंट स्क्रीन होती थी, मतलब जो आई थिंक कुछ सिक्स सेवन इंचज़ की होती थी, सिक्स पॉइंट सेवन इंचज़ की, वो आपको इस बार कर्व देखने को मिलेगी। मतलब जहाँ पे जो फ़ोन जो ऐसे फोल्ड होता है, इस वाली पार्ट के अंदर आपको भी स्क्रीन देखने को मिलेगी, वो काफ़ी अच्छी बात है। और कैमरा वगैरह तो हर साल अपग्रेड होते ही होते हैं। या तो इसमें बताया जा रहा है कि नेक्स्ट ईयर ट्राई फोल्ड वाला फ़ोन आएगा। ट्राई फोल्ड मतलब जो तीन बार फोल्ड होता है। अब उसके भी बड़े मज़ेदार मतलब रेंडर्स निकल के आए हैं। मतलब वो ऐसे तीन बार तो फोल्ड होगा, पर उसके अंदर एक छोटा सा कॉलम होगा जिसके अंदर से कीबोर्ड निकलेगा। मतलब गाइज लैपटॉप टैबलेट सबको एक चीज़ में कंबाइंड करके सैमसंग एक technology लेके आ रहा है, ट्राई फोल्ड नाम दिया है इसको। इसका मतलब काफ़ी फेक कह लो या रियल रियल कह लो, ये हमें नहीं पता, पर इसका एक रेंडर भी निकल के आया जो मैं आपको इस समय स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। मतलब ऐसे ट्राई फोल्ड हो रहा है और छोटा सा कीबोर्ड बाहर निकल रहा है जो टच कीबोर्ड होगा। काफ़ी अच्छी technology है भाई, दाद देनी पड़ेगी। सो गाइस अब नेक्स्ट के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट भी सैमसंग है। सैमसंग का जो जी फ्लिप जो फ़ोन आया था, जो ऐसे करता टिंग डोंग टिंग डोंग, जो जी फ्लिप फ़ोन आया था उसका जो सेकंड जनरेशन है जी फ्लिप टू, वो आने वाला है, वो श्योर है। और वो इस बार कुछ चेंजेस लेके नहीं आ रहा है अपने अंदर, थोड़ी सी स्क्रीन बड़ी होगी, कैमरा तो ऑब्वियसली बेटर होगा इस बार। पर इस बार आपको देखने को मिल रहा है जो मैं आपको फोटो दिखा रहा हूँ, इसमें स्क्रीन जो बैक पैनल होता था, जैसे हम ऐसे फोल्ड करें, जो इस साइड पे जो स्क्रीन होती थी वो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसमें टू पॉइंट वन इंचेस की स्क्रीन यहाँ पे बताई जा रही है और मेजर कोई चेंज इसके अंदर देखने को नहीं मिला है। और लास्ट बात करें सैमसंग के बारे में, तो भाई सैमसंग ने इन चीज़ों में बहुत बवाल बना मचा रखा है। मतलब ये भी, इसको भी मैं देख के बोलता हूँ भाई ये क्यों है। ट्रांसपेरेंट फ़ोन का एक पेटेंट फाइल करा गया है यहाँ पे सैमसंग की तरफ से। मतलब उसका ऑफिशियली बॉक्स भी निकल के आ चुका है। मतलब ये इस technology पे काम हो रहा है, अभी आने वाले दो साल में आपको देखने को शायद मिल सकता है ये। मतलब ट्रांसपेरेंट फ़ोन, आप भी शौक किए होगे, मेरे को भी पता आप भी शौक होगे। ट्रांसपेरेंट फ़ोन, हम ये सारा यार वीडियोस में देखते थे भाई ऐसा फ़ोन पकड़ा हुआ ट्रांसपेरेंट है। पर यस, ये ट्रुथ है जो सैमसंग आने वाले सालों में करने वाला है और काफ़ी अच्छी technology है। तो गाइज़ यहाँ पे ख़त्म होती है सैमसंग के सारे किस्से। अब आगे बढ़ते हैं हम। सो गाइज़ अब बात करते हैं oppo को, oppo के बारे में। oppo और oppo का भाई vivo, भाई दोनों सेम ही काम करे, पर oppo के रेंडर्स काफ़ी सारे बाहर निकल के आ चुके हैं, पर vivo ने अभी तक अपने कोई फोल्डिंग या इनोवेशन फ़ोन का रेंडर नहीं निकाला। पर हमें पता है कि वो आ रहा है क्योंकि उन्होंने ऑफिशियल ट्वीट करा है कि वो आने वाला है, पर यह नहीं पता क्या आएगा।
पर यहाँ पे oppo का, यहाँ पे एक इवेंट हुआ था 21 अक्टूबर को I think, जो जिसके अंदर उन्होंने अपना oppo X twenty twenty one में निकाला था। मतलब वो रोलेबल रोल एबल डिस्प्ले फ़ोन था। मतलब आप, मैं आपको फ़ोटो दिखा रहा हूँ इस समय, आप देख रहे हो कि मतलब नॉर्मल फ़ोन होता है उसको उसको इस तरह पकड़ा हुआ है, पर उसको अगर हम साइड से समझो ये फ़ोन है, अगर हम साइड पर हम ऐसे करें तो वो स्क्रीन बड़ी हो जाएगी। ये काफ़ी अच्छा कंसेप्ट है भाई। आने वाले टाइम पे आपको फोल्डिंग फ़ोन कम देखने को मिलेंगे और रोलेबल फ़ोन देखने को ज़्यादा मिलेंगे। भाई ये मतलब बहुत बढ़िया काम हो रहा है। मतलब ऐसे हल्का सा स्लाइड करो, वो एक 6.7 इंच से एक 11.23 इंच का टैबलेट बन जाता है और मतलब इसमें मतलब एक आवाज़ सी भी आती है, मतलब बहुत बढ़िया है वो। मतलब ये technology मेरे को बहुत अच्छी लगी यार। तुम एक अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हो, ये नहीं कि आप सिर्फ 6.7 इंचेस कर रहे हो और यहाँ पे 11.1 इंचेस नहीं, आप उसको मीड-, मीडियम पे भी सेट कर सकते हो। वो काफ़ी अच्छी बात लगी मेरे को और ये technology बहुत अच्छी थी। पर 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 oppo का एक, रुक जाओ, oppo का एक और बहुत मज़ेदार मतलब पेटेंट बाहर निकला है। अगर गाइस आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हो तो आपको तो पता चल गया होगा क्योंकि मैं ऑलरेडी उसके ऊपर एक रील डाल चुका हूँ। नहीं करते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ या इधर अपना यूज़र नेम दिखा रहा हूँ, वहाँ पे जाके फॉलो कर सकते हो। oppo का डिटैचेबल कैमरा, मतलब मैं मैंने अपनी आने पिछली लाइव स्ट्रीम्स में भी बताया था इसके बारे में बहुत कुछ, पर मैं ऑफिशियली बता रहा हूँ। oppo का डिटैचेबल कैमरा पेटेंट बाहर निकल के आ चुका है। जो मेरे, अ, मतलब व्यूअर्स हैं इंस्टाग्राम पे तो उन्होंने तो देख चुके हैं ऑलमोस्ट, पर इसकी, इसकी मैं आपको या तो शॉर्ट मतलब शॉर्ट्स तो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ मेरे चैनल पे, आपने वो भी नहीं देखी तो आप चेकआउट कर सकते हो। इसमें क्या है कि नॉर्मल जो फ़ोन है उसके अंदर एक टाइप सी पोर्ट होता है, पर इसके अंदर दो टाइप सी पोर्ट है। मतलब इसका जो कैमरा मॉड्यूल है वो काफ़ी बड़ा है और वो बिल्कुल सेंटर में है, मतलब उस कैमरा को आप बाहर निकाल सकते हो और फ़ोन ऐसे, मतलब उसको मतलब, मतलब जैसे पॉपअप technology आई थी, अब उसको वैसे भी यूज़ कर सकते हो। मतलब उसको अपने पीछे फ़ोन के पीछे टाइप सी पोर्ट में कनेक्ट कर लिया और आप उसको फ्रंट सेल्फी कैमरा की तरह भी यूज़ कर सकते हो। और इसमें काफ़ी सारे एंगल उन्होंने ऑलरेडी पेटेंट करके बताया कि भाई वो ऐसे ऐसे मूव भी कर सकता है, बेंड भी हो सकता है। और इसकी सबसे बढ़िया खास बात तो यह है भाई, ये फ़ोन के साथ तो चलेगा ही चलेगा, मतलब टाइप सी पोर्ट उधर कनेक्ट हो जाएगा, निकल जाएगा, उसके साथ तो चलेगा ही चलेगा नॉर्मल फ़ोन की तरफ। पर आप इसको मतलब खुद कि ऐसा कर सकते हो, चार्ज करके, चार्जिंग पोर्ट से चार्ज करके अब इसको एज अ मैनुअल भी यूज़ कर सकते हो। मतलब अपने और किसी और डिवाइस के साथ ब्लूटूथ से सिंक करके इसको कहीं पे भी रख के, जैसे कि मैं यहाँ पे देख रहा हूँ, मेरे को इस समय कैमरा के अंदर अपने फ़ोन के अंदर से देख रहा हूँ, तो मैं इस डिस्टेंस पे उस कैमरा को, छोटे से कैमरा को रख के यहाँ पे अपने फ़ोन से कंट्रोल कर सकता हूँ।
भाई ये technology oppo की मेरे को उस पहले वाले से भी बहुत बढ़िया लगी भाई। oppo का जो डिटैचेबल है, पर यार ये जो इनोवेशन फ़ोन होते हैं ना, इनकी प्राइस बहुत ज़्यादा होती है, ये मेरे को बहुत बुरा लगता है। पर हाँ, अगर oppo oppo कह रहा हूँ सॉरी, शामी या रियलमी लेके आए तो ऑब्वियसली हमें कम प्राइस में देखने को मिलेगी। वो लेके भी आ रहे हैं पर उनका भी कोई भी लीक्स बाहर नहीं निकली है। इस मतलब मेरे को भाई एक बात का बड़ा डर लग रहा है कि iphone ना कह दे भाई ये आपका फ़ोन है, कैमरा आप बाहर से खरीदो, सोल्ड सेपरेटरी। चलो iphone की बात आई है तो यार मैं iphone के बारे में भी बता देता हूँ। फ़ोटो नहीं निकली है उसकी कोई भी, पर उनका एक नया पेटेंट फाइल हो चुका है फोल्डिंग फ़ोन का। गाइस मतलब अगर उसका पेटेंट बाहर निकला है ना तो आप ये समझ लो कि आने में एक साल मिनिमम लगेगा लगेगा एक से डेढ़ साल, मतलब एक से डेढ़ साल आने में लगेगा। उसके बाद मतलब दो साल मान लो कि आपको मिलना शुरू होगा। पर हम क्यों हम एक्सपेक्ट करें कि भाई एप्पल लेके आए, क्योंकि ऑलरेडी सैमसंग का फोल्डिंग technology लेके आया हुआ है। तुम कुछ इनोवेशन लेके आओ तो हम एक्सेप्ट करें, और प्राइस कम रखो प्लीज़, प्राइस कम रखो। भाई हेडफोन्स देखिए उनके जो एयरपॉड मैक्स है साठ हज़ार रुपये की प्राइस है, बताओ। मतलब इंडिया चल ले तू यार बीस हज़ार ज़्यादा ले ले, कोई बात नहीं, मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता। iPhone12 प्रो मैक्स चालीस हज़ार एक्स्ट्रा लेंगे हम इंडिया से। ये मेरे को चीज़ बहुत गलत लगती है, पर गलत नहीं हम सही भी कह सकते हैं क्योंकि काफ़ी सारी टैक्स और ड्यूटीज़ लगती थी, इसलिए चार्जर और डाटा केबल भी इस बार से iphone 13 के अंदर से हटाई जाएगी, क्योंकि iphone और उसके जो मतलब जो चार्जर्स और अडेप्टर्स वगैरह होते हैं उसकी टैक्सिंग अलग लगती है। ये मैंने बोनस आपको न्यूज़ सुना दी है इसके अंदर। तो गाइज़ अगर आप मेरी वीडियो यहाँ तक देख रहे हो तो यार आपको वीडियो पसंद आ रही होगी तो लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाना। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो गाइस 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 एलजी के तरफ से बहुत सारी मतलब खबरें निकल के आ रही है। एलजी तो भाई सबसे मैं अगर कहना चाहूँ ना कि एलजी का अगर हम कोई फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो भाई एलजी का फ़ोन सबसे बेस्ट है, क्योंकि मैंने पर्सनली एलजी बहुत ज़्यादा यूज़ करा हुआ है। पर भाई सैमसंग वगैरह की तो बात छोड़ो, सबसे ज़्यादा जो इनोवेशन और मैकेनिकल फ़ोन लगता है ना मेरे को, वो एलजी का विंग लगता है। एलजी मतलब क्या technology लेके आया है, मतलब ऐसा फ़ोन है उसके स्लाइड करोगे तो एक स्क्रीन पे विंग बन जाएगी, एरोप्लेन जो शेप है उसका पेटेंट पहले बहुत पहले निकला था, इस समय तो मार्केट में अवेलेबल है। फिफ्टी फाइव थाउजेंड उसकी प्राइस है। मतलब गाइस फ़ोन एरोप्लेन अलग ही लेवल है। पर यहाँ पे एलजी के बहुत सारे रेंडर्स और पेटेंट्स निकल के आ चुके हैं, ना कि फ़ोन और भी चीज़ें जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और ये एलजी हमारे इस वीडियो का लास्ट पार्ट है और सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है, इसलिए मैंने इसको लास्ट के लिए रखा हुआ है। यहाँ पे एलजी रोलेबल फोल्डिंग फ़ोन लेके आ रहा है, मतलब गाइज उसमें आपको ट्राईफोल्ड और रोलेबल मिलेगा। मतलब आ, मैं आपको कैसे एक्सप्लेन करूँ, हाँ मतलब समझ लो इतना सा आपको फ़ोन मिलेगा, उसमें से स्क्रीन ऐसे रोल होके बाहर निकलेगी और वो ऐसे फोल्ड भी हो सकती है।
सिर्फ ये लीक्स निकले, इसका कोई नाम नहीं निकला पर इसके लीक्स निकले हैं। तो यार
एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी।
सही समझा आप। तो गाइस यार मैं सोच रहा था कि भाई एलजी इतने सारे लेके आ रहा है, तो एलजी ने एक निकाला है रोलेबल, एक तो रोलेबल और फोल्डिंग था, ये जो बड़ी अच्छी technology थी, एक रोलेबल फ़ोन भी निकाला है। लाइट गैस ये मेरे पास एक पेन पड़ा हुआ है, मतलब ऐसे पेन होगा उसमें से ऐसे स्क्रीन निकल जाएगी। ये भी है, इसकी भी आपको फ़ोटोज़ आगे दिखा रहा हूँ। सो गाइस यहाँ पे फ़ोनों की तो बात ख़त्म हो चुकी है, फ़ोन का भाई समझ में आता है हमें, पर टीवीज़ और लैपटॉप के मामले में भी एलजी इस लेवल पे पहुंच चुके हैं भाई, उसने पेटेंट्स ऐसे फाइल कर चुका है। मैं आपको इस समय जो स्क्रीन पे फ़ोटोज़ दिखा रहा हूँ वो एलजी के नए आने वाले टीवीज़ की है, स्मार्ट टीवी की है। उसका नाम नहीं पता, पर उसका कोड नेम कहीं ना कहीं बाहर निकला, उसका नाम है LG signature OLED TV. यार इससे देखने का तो यही पता चलता है कि जो स्क्रीन होएगी वो ओलेड डिस्प्ले होएगी और रोलेबल फ़ोन है ये और रोलेबल टीवी है ये। मतलब गाइस यार रोलेबल टीवी का मतलब समझ रहे हो, मतलब जिस एंगल पे सेंड करना है, मतलब आपने अगर ऊपर ऊपर वाला पार्ट देखना है तो इतना सब बाहर निकाल लो, मतलब ये बल्कि काफ़ी हो जाएगा, लेकिन यार ये आपकी स्पेस बहुत बचाने वाला है, इतना मैं कह सकता हूँ। मतलब यार आपने एक साउंड बार, आजकल जितना हमारा साउंड बार आता है उतने का टीवी आ जाएगा, मतलब नॉट प्राइस, मैं साइज़ मैं साइज़ और उसकी बात कर रहा हूँ, डायमेंशंस की बात कर रहा हूँ। मतलब क्या कहूँ, एक ब्रिक टाइप होएगी, ब्रिक में से जैसे आप बटन दबाओगे तो वो धीरे धीरे स्क्रीन ऐसे रोल होके मतलब बाहर निकलेगी। पूरा उसके अंदर का मैकेनिज्म भी बाहर निकल के आ चुका है, जो मैं आपको आप, आपकी स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। और वैसी स्क्रीन बाहर निकलेगी, अगर आप उसको पोस्ट कर दोगे तो वो यहीं पे रुक जाएगी, वरना वो उसके नॉर्मल 55 इंच का जो मैं आपको दिखा रहा हूँ 55 इंच है, यहाँ तक आएगी। गाइस ये टीवी के मामले में तो सैमसंग भी बहुत कुछ कर रहा है, पर उसका भी कोई नाम और फोटोज़ वगैरह निकल के बाहर नहीं आई है। पर गाइस मैं सोच रहा था यार टीवी हो गया, फ़ोन हो गया, लैपटॉप कैसे पीछे रहे। गाइस मतलब लैपटॉप के नाम पे भी इन्होंने क्या बना रखा है, मैं आपको दिखाता हूँ। लाइक ये मेरे पास एक पेपर है, लैपटॉप अराउंड थर्टीन इंच आता है एक सबसे स्मॉल, और मैक्सिमम सिक्सटीन पॉइंट सिक्स इंच का आता है। तो समझ लियो ये लैपटॉप है, रोलेबल लैपटॉप। मतलब भाई कुछ भी हो रहा है आज की डेट के अंदर। एलजी का एक और पेटेंट आया है, ऐसे रोलेबल ये होगा, इसमें से ऐसे स्क्रीन निकलेगी, अपने हिसाब से एडजस्ट कर लो जितनी बड़ी करनी है, मैक्स होगी आपकी सिक्सटीन पॉइंट सिक्स इंच तक। और यहाँ से आपका कीबोर्ड निकलेगा, वो भी होगा फोल्डिंग कीबोर्ड। मतलब गाइज ये तो मतलब technology आने वाले जो कुछ सालों में है ना, जैसे 2021 और 2022 के अंदर बिल्कुल हाइपर लेवल पे पहुंच जाएगी भाई। मतलब रोलेबल रोलेबल लैपटॉप्स निकल रहे हैं, रोलेबल टीवीज निकल रहे हैं, रोलेबल फ़ोन निकल रहे हैं। चलो फ़ोन तक तो बात ठीक थी, टीवी और लैपटॉप भी लेके आ रहे हैं। और देखो मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ, ये आउटर चाइना में तो हुआवे ने भी अपना मतलब रोलेबल लैपटॉप निकाला है। मतलब उसकी स्क्रीन को आप जैसे कि ऐसे खींच सकते हो तो वो ऐसे लैपटॉप बन जाएगा। भाई technology technology के नाम पे कुछ भी हो रहा है आज, कुछ भी। गाइस बस आज तक, आज के लिए बहुत है, मतलब वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब कर देना। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखे तो गाइस आपको वीडियो श्योरली पसंद आई होगी और लाइक कर, करना मत जाना। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।